जीजिया जी ने दर्शन को इस रूप में देखती हूं ने कि जैसे उन्होंने उनके लिए माना जाता है कि वो बहुती अटल वचन के थे और सत्यवादी थे और साथ इसाथ में उन्होंने समाज के जो हर एक वर्ग के लिए उनके लिए जो जातीपाती का बहिद्भाव नी उन्होंने जैसे शुद्रों को जो है मंदिर में जो है स्थान दिलवाया कि मंदिर में उनके लिए प्रवेश का जो है उन्होंने मार्ग बनवाया कि जो है वो मंदिर में प्रवेश कर सके पहले के लोग क्या मानते थे कि मतलब शुद्र जो है वो नी तबके के लोग है तो मतलब उनको उन्होंने स्थान दिलवाई तो मतलब उनके अगर हम देखें तो उन्होंने इस चीज को लिया है कि वो समाज में कोई भेदभाव नहीं चाते थे उनके हिसाब से कि हर एक व्यक मंतलब नाग को अमने की स्तिक्षा मिलती है। वचन मतलब हम कर सकते हैं हमें वही वचन उनको देना चीए कि हम अपने वचन पे अटल रहे सत्यवादी होना बहुत ही ज़रूरी और हमें यह सीक उनसे मिलती है और उन्होंने जो है प्रेणा लेनी चीए, कि हम उनके अटल वचन को, उनके जो समाज में भेधभाव नहीं हो, इस चीज को फॉलॉप करना चीए, कि हम उनकी इन चीजों को माने और हमारे देश को तरक्की करने में, विकास करने में अपना योग दान दे, वो तक जो है उनके जो भी विचार थे वो हम पहुंचा है, जो पैनॉरमाज हमने बनवाए हैं, जो मतलब कि उनके बारे में हम, जिसे लीनन एक्स्प्रेस से लोगों ने जाना कि उनकी घोडी का नाम जो लीनन था, फिर उसी से लोगों को कुछ लोगों को पता चला कि तेजा जी थे कौन, एक्चुल के अंदर, मतलब कि क्योंकि राजस्तान में बहुत से यात्री आते हैं यात्रा करने के लिए तो उनको पता चला कि इसका नाम लीनन क्यों रखा गया है, क्योंकि अभी पिछले चार साल पहले ही रखा गया है, तो उससे तेजा जी के बारे में पता चला लोगों को, दूसरा है कि इसको विकास मिलेगा इसका बढ़ावा होगा तो लोगों तक जो है इनकी विचारों का आदान प्रदान होगा मतलब कि यहां के विचार जो है वहां तक पहुचेंगे